नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज पोपटानी आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पे। दोस्तों आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे Ceramics से जुड़ी इंडस्ट्री के बारे में। ऐसे कौन-कौन से top players हैं, टॉप कंपनीज हैं जो कि इस कंपनी, इस पूरे सेक्टर से जुड़ी हुई हैं। तो आज इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे चार अहम कंपनियों के बारे में। सबसे पहले जिसमें आती है कजारिया, फिर आती है सेरा, तीसरे नंबर पे आती है सोमानी और चौथे पे HSIL यानी कि hindware. तो ये आपको पूरा एक ब्रॉड क्लासिफिकेशन आपको आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में जानने को मिलेगा। और आपके पास अगर आप थोड़ा बहुत भी लमसम मनी रख के बैठे हैं और आप चाहते हैं कि आपको Ceramics Industry में अगर अपने पैसे को इन्वेस्ट करना है तो कौन सी ऐसी कंपनी हो जहाँ पे मैं इन्वेस्ट करूँ और मेरे को महत्वपूर्ण वहाँ से बढ़िया से बढ़िया रिटर्न मिल पाए, तो आज की ये वीडियो आप ही के लिए डेडिकेटेड है दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों शुरुआत करते हैं कजारिया के साथ। कजारिया दोस्तों इस कंपनी, इस पूरे इंडस्ट्री का लीडर है। यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन कजारिया की सबसे ज़्यादा है amongst all these four companies. 14,397 crore rupees की मार्केट कैपिटलाइजेशन का नंबर निकल कर आया था 18 मई को। इसके बाद दूसरे नंबर पे आती है सेरा, तीसरे नंबर पे सोमानी और लास्ट में आती है HSIL। दोस्तों अगर मैं बात करूं इनके 52 हफ्ते के लो और हाई की, तो इस टाइम जो सबसे क्लोज कंपनी जो काम कर रही है और जो चल रही है, ट्रेड हो रही है मार्केट में, वो है सोमानी। सोमानी अपने 52 वीक हाई से महज 5% की गिरावट में आपको मिल पाएगी और सबसे ज़्यादा दूरी पे होगी कजारिया, 11% अभी भी वो अपने 52 वीक हाई से दूर है। ईपीएस की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो सबसे ज़्यादा अच्छा ईपीएस है 74.39 सेरा का और सबसे कम है सोमानी का 4.65 based on the results of FY20। अभी भी इनमें से चारों में से तीन कंपनीज ऐसी हैं जिन्होंने इस फाइनेंशियल ईयर यानी कि FY21 के रिजल्ट्स अभी तक पब्लिश नहीं किए हैं और उसी की वजह से जो ये एनालिसिस मैं आपको दे पा रहा हूँ इसको 9 मंथली फिगर्स के हिसाब से दे पाऊंगा, क्योंकि दिसंबर तक का डेटा मेरे पास अवेलेबल था और उसी के हिसाब से ये पूरा का पूरा कंपेरेटिव वीडियो मैं बना पाया हूँ। इसके बाद दोस्तों बात आती है डिविडेंड यील्ड की। सबसे अच्छा जो डिविडेंड यील्ड दिया जाता है वो HSIL के द्वारा है 1.96% और सबसे कम देती हैं कजारिया और सेरा 0.33%। बात करूं दोस्तों अगर प्राइस टू अर्निंग रेशो की, तो वो सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिवली जो प्राइस है इन चारों में वो है HSIL 15.03। वहीं दूसरी ओर जहां इंडस्ट्री का पी 48.5 है, इनमें सबसे ज़्यादा जो ओवर वैल्यूड इस पर्टिकुलर पॉइंट पे लगती है in as far as the valuation ratio of P ratio is concern 94 के साथ में सोमानी। बात आती है इसके बाद दोस्तों प्राइस टू बुक वैल्यू, ये सबसे ज़्यादा अच्छी किसकी है वो है HSIL 1.07। इसका जो लास्ट ट्रेडेड प्राइस रहा था 18 मई को वो था 205 और इनकी बुक वैल्यू है 191, तो बहुत ही ज़्यादा क्लोज है प्राइस टू बुक वैल्यू के रेशो के हिसाब से। और सबसे ज़्यादा जो है वो है कजारिया की। इसके बाद दोस्तों बात आती है सेल्स की। वो कौन सी ऐसी कंपनी है जो कि इन सब में सबसे ज़्यादा दमदार है और मार्केट लीडर है as far as the sales values are concern, that is none other than Kajaria. Kajaria सबसे ज़्यादा सेल्स करती है इन चारों कंपनीज में से। पिछले 9 महीने के अंदर अंदर FY21 में कजारिया का जो सेल्स का अमाउंट रहा वो 1842 करोड़ था और सबसे कम रहा सेरा का 806 करोड़। यहाँ तक कि काबिल तारीफ वाली बात यह है कि उनका जो नेट प्रॉफिट भी रहा पिछले 9 महीने के अंदर अंदर बाकी तीनों कंपनीज का मिला के भी उतना नहीं बन पाया। 177 का नेट प्रॉफिट क्लॉक किया कजारिया ने और सबसे कम रहा सोमानी का 26 करोड़।
बात करी जाए अगर सेल्स के चेंजेस की दोस्तों, तो पिछले नौ महीने में इन कंपनीज़ की जो सेल्स में बदलाव आया वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपोनेंशियल रहा। पिछले साल के नौ महीने के मुकाबले इस साल एफ वाई ट्वेंटी वन के लास्ट नाइन मंथ्स में इन सारी कंपनीज़ की सेल्स फिगर डिप हुई है। किसी की बारह परसेंट कम हुई है तो किसी की चौदह, तो किसी की पंद्रह, लेकिन सब में ही फॉल देखा गया है। यहाँ तक कि नेट प्रॉफिट में भी सबके यहाँ पे गिरावट है एक्सेप्ट hindware, जहाँ पे नेट प्रॉफिट पिछले नौ महीने में अगर मैं कंपेयर करूँ एफ वाई ट्वेंटी के नौ महीने से तो बाईस परसेंट बढ़ा है। Now coming to some really important and decision making numbers. इन दोस्तों इन सारी कंपनीज में अगर मैं मार्जिन्स की बात करूं तो ऑपरेटिंग मार्जिन और नेट प्रॉफिट मार्जिन सबसे अच्छा सेरा का है। इस पूरी मार्केट में जो एक अच्छा पोटेंशियल है मार्केट मार्जिन मेकर का और मार्जिन को एक्सप्लॉइट करने का, तो वो सबसे अच्छा सेरा के पास ही है। सेरा का ऑपरेटिंग मार्जिन एफ वाई ट्वेंटी के रिजल्ट्स के हिसाब से eleven point eight four percent था, नेट प्रॉफिट मार्जिन nine point zero three. Kajaria बिल्कुल इससे क्लोज में ही चल रहा है इलेवन पॉइंट एट टू और नाइन पॉइंट जीरो टू पे, लेकिन सबसे कम जो रहा पिछले साल वो रहा था सोमानी का five point two nine percent और वन पॉइंट टू वन। लेकिन एक बहुत ही दिलचस्प बात आपको मैं इस वीडियो के एंड में जरूर बताऊंगा जो सोमानी से रिलेटेड होगी। इसके बाद दोस्तों बताता हूं मैं आपको R O E, R O C E और आर ओ ए, यानी कि रिटर्न ऑन कैपिटल, यानी कि return on equity, return on capital employed and return on assets. इन तीनों ही फॉर्म में जो सबसे अच्छा रिटर्न परसेंटेजेस दिए थे एफ वाई ट्वेंटी में वो दिए थे कजारिया ने अपने शेयर होल्डर्स को। और जो सबसे कम का पोटेंशियल रहा था वो रहा था मेजरली सोमानी के पार्ट पे और थोड़ा बहुत एच एस I L के। Next comes in debt equity ratio. इन सब में सबसे ज़्यादा जो कर्ज मुक्त कंपनी है वह है कजारिया, जिसका डेट इक्विटी रेशो है 0.07 और सबसे ज़्यादा एक्सपोनेंशियल अमाउंट ऑफ डेट है सोमानी के ऊपर 0.73। इंटरेस्ट कवरेज रेशो भी इसी वजह से, क्योंकि सोमानी ने बहुत ज़्यादा लेकर रखा, उसे heavy amount of interest pay करना पड़ता है, तो इंटरेस्ट कवरेज रेशो उसका सबसे कम है, दैट इज ओनली 1.72 और सबसे ज़्यादा है कजारिया का 17.01। बात करी जाए दोस्तों अगर कौन सी ऐसी कंपनी है जो कि अपने एसेट्स का भरपूर प्रयोग करती है in order to generate the sales, तो उसमें भी सबसे ऊपर दावेदारी में नाम आता है कजारिया का 115% और सबसे कम नाम पे रहा H S I L 65%। इसके बाद नेक्स्ट पैरामीटर आता है ई वी टू एबिटा, यानी कि एंटरप्राइज मल्टीपल। वो कौन सी ऐसी कंपनी है जो कि अपना अच्छे से अच्छा एंटरप्राइज वैल्यू और उससे भी बेहतरीन रूप से एबिटा के मल्टीपल को लेकर हाजिर रह पाती है, तो वो उसमें नाम सबसे पहले आता है एच एस I L का। एच एस I L का E V to EBITDA multiple सबसे कम है 5.76 और सबसे ज़्यादा रहा सेरा का 16.83। इसके बाद दोस्तों बात आती है प्राइस टू सेल्स रेशो की, तो वहाँ पे जो सबसे अच्छी रेशो निकल कर आई है वो है सोमानी की 0.24% और सबसे ज़्यादा रहा सेरा का 2.45। बात करें दोस्तों कि कौन से ऐसे प्रमोटर्स हैं जो कि अपनी कंपनी में सबसे ज़्यादा शेयर होल्डिंग बना के बैठे हैं, तो उसमें सबसे पहला नाम आता है सोमानी का, लगभग 55%। ये चारों ही कंपनीज में प्लेज्ड शेयर्स जीरो है, that is one of the finest things about this particular industry. और सबसे कम जो प्रमोटर की होल्डिंग रही वो कजारिया में, लेकिन वो भी इतनी कम नहीं है कि बहुत ज़्यादा ही कम लगे, वो भी महज 47% ही है। म्यूचुअल फंड्स के जो सबसे ज़्यादा हॉट फेवरेट हैं वो है सोमानी, 17% की यहाँ पे स्टेक म्यूचुअल फंड्स ने ले रखी है, और सबसे ज़्यादा कम जिनमें म्यूचुअल फंड्स का इंटरेस्ट रहा वो है एच एस I L, महज 2%। बात करूं दोस्तों अगर टेक्निकल इंडिकेटर्स की, तो यहाँ पे कजारिया का most of the indicators as of now reflect neutral to bullish position. वहीं दूसरी ओर सेरा का न्यूट्रल है most of them, and Somany और एच एस I L अभी अपने पीक पे चल रहे हैं, तो उसी की वजह से अभी के technical indicators mostly bullish position ही रिफ्लेक्ट कर रहे हैं।
बात करूँ लास्ट में दोस्तों की कौन सी ऐसी कंपनी है जिसने पिछले एक साल में सबसे ज़्यादा रिटर्न्स दिए हैं, तो that is none other than Somany. 400% के रिटर्न्स सोमानी ने पिछले एक साल में दिए हैं। अब यहाँ पे आप डेफिनेटली एक बात से ज़रूर कंफ्यूज होगे कि आखिर ऐसा क्यों है कि पिछले साल इसकी return ratios, return on equity, capital employed और एसेट सबसे ज़्यादा कम थे, लेकिन इस साल ऐसा क्या हुआ कि इतना ज़्यादा एक्सपोनेंशियल बढ़कर आया है दोस्तों। तो उसके पीछे की बहुत बड़ा एक फ़र्क है because of mutual funds. Mutual funds में जहां सबसे ज़्यादा रुचि आती है, लोग धीरे धीरे उस वाली पोजीशन को पकड़ना स्टार्ट कर देते हैं। And probably this is one such reason Somany has remained mutual funds favourite for this particular year. सत्रह परसेंट का स्टेक म्यूचुअल फंड्स का उसमें, तो उसीलिए चार सौ प्रतिशत का रिटर्न दिया इस एक साल के दौरान। वहीं दूसरी ओर HSIL ने भी काफ़ी एक्सपोनेंशियल रिटर्न्स दिए तीन सौ बीस परसेंट के। उसके बाद आता है कजारिया, दो सौ परसेंट का रिटर्न दिया पिछले एक साल के अंदर अंदर। एंड लास्ट में बात आती है सेरा की, जिसने पिछले एक साल के अंदर अंदर अस्सी परसेंट का रिटर्न दिया है। तो दोस्तों ये था हमारा कॉम्पिटिटिव एनालिसिस इस पूरी इंडस्ट्री को लेके। अब लास्ट में बात आती है सजेशन की। अगर आपके पास पचास हज़ार रुपये हैं तो ऐसे वाले केस में मेरी जो सजेशन बाइफर्केशन आपके लिए रहेगी, आपको सबसे ज़्यादा जो पैसा लगाना चाहिए वो कजारिया में लगाना चाहिए, बीइंग द मार्केट लीडर, लगभग सोलह हज़ार रुपये। दूसरा नंबर आता है सोमानी का, लगभग तेरह हज़ार रुपये, बिकॉज वो अभी भी म्यूचुअल फंड्स की फेवरेट है। तीसरे पे, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिवली प्राइस है, काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड लगता है as far as the P ratio and other valuation ratios are concern, बारह हज़ार रुपये के अराउंड तक hindware यानी कि HSIL, और लास्ट में लगभग नौ से दस हज़ार रुपये सेरा में, क्योंकि सेरा एक काफ़ी सेफ प्लेयर है, शेयर बहुत महंगा है तो बहुत ज़्यादा रिलेटिवली क्वांटिटी इसके अंदर ना ऐड होती है ना यहाँ से हटती है, लोग स्टेबली इस शेयर को होल्ड करके रखते हैं और ये अब तक का इन सब में ही सबसे अच्छा मार्जिन मेकर है। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो जो कि टू द पॉइंट थी, सिर्फ और सिर्फ बेस्ट सेरेमिक कंपनी ढूंढने की एक कोशिश के साथ, जिसमें मैंने आपको बताया कि चार ऐसी कंपनी जो कि यहाँ के दिग्गज हैं उनके बारे में हमने कंपेयर किया। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दी और इससे जुड़ा अगर आपका कोई भी सवाल है तो बेहिचक मेरे को comment box में जरूर बताइएगा, मैं तुरंत से तुरंत उसका आंसर लेकर आपके लिए हाजिर रहूँगा। मिलूंगा दोस्तों अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए।